Thudded का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Thudded का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे थड किया गया हो या जो थड किया जा चुका हो उसे एडजेक्टिव के रूप में हम Thudded कह सकते हैं। इसके अलावा Thudded जो है वो थड का past tens और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि थड की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Thudded. और थड का अर्थ होता है गिरना, धमाका करना, धमाके की आवाज़ करना, गिर पड़ना या धम की आवाज़ करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह सीढ़ियों से नीचे गिरा तो आप कहेंगे he thudded down the stairs, he thudded down the stairs.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।